तो दोस्तों यहाँ मैंने WhatsApp को ओपन किया है और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा WhatsApp में Ato rotate क्यों होता है। अगर आपके मोबाइल में होता है तो आप इसे Solve कर पाएंगे, अगर नहीं होता है Ato rotate तो आप Solve कर पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने WhatsApp को ओपन कर रखा है, यहाँ आपको WhatsApp का इंटरफेस दिख जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो जाती है, आपका WhatsApp Ato rotate होने लगता है, जैसे कि यहाँ दिख रहा होगा। ये कोई बड़ी बात नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं इसको ऐसे करूँगा तो ये Ato rotate हो गया। ये कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, छोटा सा एक काम है जिसे आपको खुद ही कर लेना है और आपकी ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ देख लेना है फ्रेंड्स आपका WhatsApp. तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आपका WhatsApp Ato rotate हो जाता है जैसे कि ये, तो फ्रेंड्स ये भी सही हो जाएगा, ये Ato rotate नहीं होगा। और फ्रेंड्स अगर नहीं होता है और आप करना चाहते हैं इस सेटिंग को, तो फ्रेंड्स आप इस सेटिंग को करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ से फ्रेंड्स आपको अपने नोटिफिकेशन बार को ऑन कर लेना है। ये देखिए नोटिफिकेशन बार यहाँ पे ओपन हो गया है। यहाँ पे आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको देख लेना है रोटेट या पोर्ट्रेट। तो यहाँ फ्रेंड्स आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, अलग-अलग मोबाइल में अलग-अलग होता है, यहाँ तो रोटेट होगा या पोर्ट्रेट होगा। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे फ्रेंड्स आपको देख लेना है एक बार पोर्ट्रेट। तो यहाँ पे देखिए ये लिखा है Ato rotate, इस पे एक बार क्लिक कर देंगे। ये देखिए ऑन है, इस समय ये ग्रीन दिख रहा होगा आपको, ये ऑन है, इस पे क्लिक कर देंगे और अब WhatsApp को ओपन करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए कैसे भी आप कर लेंगे, लेकिन आपका WhatsApp Ato rotate नहीं होगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स वीडियो कॉल की बात आ जाती है। आप वीडियो कॉल करते हैं और उसके बाद आपका Ato rotate हो जाता है, आपकी पिक्चर जो फुल स्क्रीन जाती थी वो कम जाने लगती है। दूसरे फ़ोन पे जहाँ आपने वीडियो कॉल की है वहाँ पे आपको ऐसे कर देते हैं अपने मोबाइल को, तो Ato rotate हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये सारी प्रॉब्लम आपकी यहीं से Solve हो जाएंगी। ये Ato rotate यहाँ पे दिख रहा है, इसे ऑन करेंगे और फ्रेंड्स वीडियो कॉल करेंगे किसी को तो ये सब ठीक हो जाने वाली है। तो देखिए, ये देखिए मैंने वहाँ से मैंने वहाँ से इसको फिर ऑन किया और ये देखिए Ato rotate होने लगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पे फ्रेंड्स इसको ऑफ कर देंगे और यहाँ से फ्रेंड्स करेंगे आप इसको घुमा लीजिए कितना भी, लेकिन ये Ato rotate नहीं होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।